एक कंपनी क्या है? कंपनी एक Registered Association है जोके Artificial कानूनी व्यक्ति के रूप में काम करती है जो एक कानूनी व्यक्ति या कानूनी व्यक्तियों के समहू द्वारा किसी व्यवसाई या अध्योगिक उद्यम में संलगन होने या चलाने के लिए बनाई जाती है इसे कमपनी के विशेशताओं के बारे में बात करें तो एक कमपनी तब अस्तित्व में आती है जब वो कमपनी अधिनियम के तहट पंजिकरित होती है यानि कि रजिस्टर होती है कानूम की नजर में एक कमपनी भेक आठिफिशिल वेक्ति होती है जिसके पास किसी भी संपत्ति काधिग्रहन या निप्तान अपने नाम पर अनुबंध करने और दूसरों के द्वारा मुकदमे करने और मुकदमा चलाने का अधिकार होता है एक कमपनी की एक अलग इकाई होती है और वो अपने सदस्यों या इसे नियंत्रित करने वाले लोगों से अलग होती है यानि की स्वतंत्र होती है कमपनी के किये कामों की वजह से वेक्तिगत सदस्यों पर मुकदमा नहीं चलाया जा सकता कमपनी सदस्यों के व्यक्तिगत रिणों का भुक्तान करने के लिए कमपनी भी जिम्मेदार नहीं हूती एक कमपनी एक स्टेबल व्यवसाइक संगचन है इसका जीवन इसके शेरधार को निदेश को या कर्मचारियों के जीवन पर निर्भर नहीं करता है सदसे आ सकते हैं और जा सकते हैं लेकिन कमपनी हमेशा के लिए चलती रहती है एक कमपनी कार्टिफीशल व्यक्ति होने के नाते अपने हस्ताक्षर के विकल्प के रूप में अपनी सामाने मोहर का प्रयोग करती है कमपनी के समाने मोहरवाला कोई भी दस्तावेज कमपनी पर कानूनी रूप से बादिकारी होगा एक कमपनी गारंटी द्वारा सीमित या शेरो द्वारा सीमित हो सकती है शेरद्वारा सीमित कंपनी में शेरधारकों की देंदारी उनके शेरों के मूले तक सीमित होती है गैरंटी द्वारा सीमित कंपनी में सदस्यों की देंदारी उस राशी तक सीमित होती है जिस पर वो कम्पनी के बंध होने के स्थिती में कम्पनी की संपक्ति में योगदान करने के लिए सहमत हुए थे अब बात करते हैं कम्पनी के एहम पदों की और उन पदों पर विराजमान लोगों के अधिकारों और जिम्मिदारियों की Shareholders, Board of Directors, CEO, CLO, CFO, COO, CTO, CMO, Manager and T Shareholders की बात करें तो Shareholders उस वेक्ति या संस्था को कहते हैं जिसके पास किसी सार्वजनिक या निजी कम्पनी के एक याधिक शेरों का स्वामित वहो Shareholders, Company पर मालिकाना हक रखने के नाते, Company के वेबसाई के सफलता से होने वाले मुनाफे के भी हकदार होते हैं Shareholders, Company या संस्थान हो सकता है बशर्ते, उसके पास Company का कम से कम एक Share और दो तरहके होते हैं Equity Shareholders, जैसा की नाम से ही पता चलता है, ये Shareholders, Company के Equity के मालिक होते हैं Preferences Share धारक, जब भी किसी Company में मुनाफ़ा बाठने का समय आता है, तब Preferences Share धारक को प्राथमिक्ता दी जाती है वहीं दूसरी और वो Company के कारेकारी फैसलों से संबंधित मामलों में वोट देने का अधिकार नहीं रखते हैं इसके अलावा, Preferences Share धारक को Fixed Dividend Rate से डिविडेन दिया जाता है, चाहे Company का Profit ही दाव पर क्यों न लगाना हो Share धारक की भूमिका और उनके अधिकारों की बात करें, तो निदेशकों के नियुक्ती, निदेशकों के खिलाफ कानूनी का रवाई Company के Auditor के नियुक्ती का अधिकार, General Meeting बुलाने का अधिकार, Books और Accounts का निरिक्षन करने का अधिकार, Financial Statement प्राप्ट करने का अधिकार, Company का समापन करने का अधिकार, ये सब Shareholders को होता है अब बात करते हैं Board of Directors की, Director यानि की निदेशन, ये शब्द किसी ऐसे वेक्ती को परिभाशित करता है, जो Company Board में नियुक्ती का अधिकार रखता है Board of Directors का मतलब है उन वेक्तियों का समहू जो किसी भी Company के शेरधारों को द्वारा Company के मामलों का प्रबंधन करने के लिए चुने जाते हैं निदेशक वैसे तो Company की नीतियों को निर्धारित करने और Company के काम को निदेशित और नियंतरित करने का काम करते हैं Private Limited Company के लिए कम से कम दो Directors होते हैं और एक Limited Company के लिए कम से कम तीन Directors होते हैं अब बात करते हैं CEO की CEO का पूरा नाम यानिके Full Form Chief Executive Officer CEO को हिंदी में मुख्य कारिकारी अधिकारी कहते हैं CEO एक Company का मुख्य अधिकारी होता है मतलब ये कि कमपनी में होने वाले हर कारे की जिम्मेदारी CEO की होती है CEO का कारे होता है अपनी Company के विकास के लिए वहतुरीन टीम बनाना और किसी भी तरह से अपना Business बढ़ाना एक Company में किसी भी बड़े Project के लिए एक टीम बनाना भी CEO का ही काम होता है मतलब ये कि एक Company को किस तरह से चलाना है ये पूरी तरह से एक Company के CEO पर ही निर्भर करता है CEO को मुख्य अधिकारी ये Managing Director के नाम से भी जाना जाता है Company के लिए दिशा प्रदान करने के लिए CEO ही जिम्मेदार होते हैं एक CEO एक Company में सरवोच रैंकिंग कारेकारी होता है और उनकी प्राथमिक जिम्मेदारियों में प्रमुक होता है Corporate Facility लेना एक Company का संचालन और संसाधनों का प्रबंद करना अब बात करते हैं Chief Executive Officer से नीचे के पदू की यानि कि CLO, CFO, COO, CTO, CMO इन सभी की जिम्मेदारी होती है CEO को रिपोर्ट करना CLO का मतलब है Chief Legal Officer, CFO Chief Financial Officer, COO Chief Operating Officer, CTO Chief Technology Officer, CMO Chief Marketing Officer ये सभी Officers हारार्की में Chief Executive Officer से नीचे आते हैं Chief Legal Officer की बात करें तो मुख्य कानूनी अधिकारी होता है CLO एक कमपनी के अंदर एक वरिष्ट कानूनी कारेकारी होता है जो कमपनी और उसके कर्मचारियों को प्रमुक, कानूनी और नियामक मुद्दों पर सलहा देकर कमपनी को कानूनी जोखिमों को कम करने में मदद करता है और मुकदमेबाजी से भी बचाता है Chief Financial Officer मुख्य वित्ती अधिकारी एक वरिष्ट वित्तीय कारेकारी होता है जो किसी कमपनी के वित्तीय मामलों की जिम्मिदारी देता है Chief Operating Officer मुख्य परिचाला नधिकारी एक वरिष्ट कारेकारी होता है जो कमपनी के भीतर चल रहे व्यावसाइक कारियों की देखरेक करता है CEO, CEO को रिपोर्ट करता है और आमतओर पर कमपनी के भीतर second in command होता है मुख्य तकनी के अधिकारी, मुख्य परोध्योगी की अधिकारे एक कमपनी के अंदर एक वरिष्ट प्रोध्योगी की कारिकारी है जो वर्तमान प्रोध्योगी की विकास और रखरखाफ पहलों की देखरेक करता है। CT की विशिष्ट जिम्मेदारियों में कमपनी के लक्षियों के साथ प्रोध्योगी से संबंधित वैसले लेना, प्रोध्योगी की विकास का प्रबंधन करना, प्रोध्योगी की परिसंपत्यों को बनाय रखना और प्रोध्योगी की नीतियां बनाना शामिल है मुख्य विक्रे अफसर, मुख्य मार्केटिंग अधिकारी एक कंपनी के अंदर एक वरिष्ट विपढन कारिकारी होता है जो राजस्व बढ़ाने ब्रांड शवी में सुधार और विपढन अभियानों के प्रबंधन जैसे विभिन प्रकार के कारियों में शामिल होता है CMO कंपनी के सभी डिविजन्स में मार्केटिंग रड़नीतियां बनाता है जो कि सीधे विपढन और विकास विभागों से जुड़ा होता है अब आती है बात मैनेजर की मैनेजर यानि की प्रबंधक अधिकारियों या मंडल के अध्यक्षों या उपाध्यक्षों या फिर वरिष्ट प्रबंधकों को रिपोर्ट करती है एक कंपनी में प्रबंधकों की जिम्मिदारियों की बारे में बात करें तो लेखा प्रबंधक कंपनी की किताबों का रख रखाप, भरती प्रबंधक कंपनी के लिए कर्मचारियों की भरतियों और साक्षादकार की स्थापना, प्राध्योगी की प्रबंधक किसी उत्पाद कारियों में विभाजित होने कि सिती के देखरेक करने वाला व्यक्ति होता है महा प्रबंधक किसी कारेले या कारखाने में महा प्रबंधक को न्यूप किया जा सकता है जिसे कार्यात्मा प्रबंधक रिपोर्ट करता है एक कंपनी में हर एक प्रबंधक की अलग-अलग जिम्म के जरीए हर एक प्रबंधक के नीचे अपनी अपनी टीम होती है टीम में जरूरत के हिसाब से लोग रखे जाते हैं जो कंपनी के हित में काम करके देते हैं ये होती है कंपनी उसमें काम करने वाले लोग और उनकी इस तरह से अलग-अलग जिम्मेदारिया होती हैं जिससे के कंपनी अपने रोज के लक्ष से लेकर बार्शिक लक्ष को पूरा करती है कैसे लगे आपको ये जानकारी कमेंट कर हमें जबूर बताएगा कर दो दो झाले जानकारी कमेंट जानकारी कमेंट जबूरा करती हैं